हेलो एंड welcome आज के इस वीडियो में हम जो है matrices for J K S S B accounts assistant continue कर रहे हैं, ठीक है। जिसने भी आप में से वो पहले दो वीडियो देख रखे होंगे, उसे पता चल गया होगा कि आज का जो हमारा जो डिस्कशन रहेगा वो रहेगा टाइप्स ऑफ मैट्राइसेस पे। और ये कौन से टाइप्स होंगे आपको पता होगा, ये होंगे सिंपल टाइप्स जो मैट्राइसेस के हैं वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं इसमें। इससे पहले हमने पहले वीडियो में क्या डिस्कस किया था कि हम जो ये JKSSB का मैथमेटिक्स प्लस स्टेट वाला पोर्शन है उसको कैसे कवर अप करेंगे, ठीक है। फिर मैंने आपसे बोला था कि वो हम पहले जो है ना स्टार्ट करेंगे मैट्राइसेस का जो वो टॉपिक है वो कवर अप करेंगे, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि ये मैथमेटिक्स प्लस स्टेट नो कंबाइन में इसके दस मार्क्स है, तो हमने वो चीज़ भी ध्यान में रखनी है कि दस मार्क्स का वेटेज है इस पर, तो हमने उसके अकॉर्डिंग इसको प्रिपेयर करना है, ठीक है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगाना, कम टाइम भी नहीं लगाना, ठीक है। तो पहले वीडियो में हमने वो फिर देखा था कि मैट्राइसेस में हम कैसे क्या पढ़ेंगे, ठीक है। टेस्ट के बारे में डिस्कशन हुआ था कि टेस्ट कैसे कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आज बताता चलूँ कि हमारा यहाँ पे पहला सेक्शन जो है ना वो एंड हो जाएगा आज। तो पहले सेक्शन के बाद आपका टेस्ट होगा फर्स्ट सेक्शन का, ठीक है। वो मैंने आपको बोल दिया, telegram चैनल ऐसे वो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपका, उसका लिंक वहाँ पे आप क्लिक करके आ, उसमें ऐड हो सकते हो, ठीक है। तो वो बात रही। आ, फिर हमने दूसरे वीडियो में हमने डेफिनेशन ऑफ मैट्राइसेस देखी, साइज, आर्डर, वो टर्मिनोलॉजी एंड ऑल वो देखा। एंड उसके साथ साथ हमने वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ पढ़ी that was equality of two matrices. दो मैट्राइसेस को हम कब बोलेंगे दे आर इक्वल, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग आगे सीक्वेंशियली आगे बढ़ते हुए हमने आज क्या डिस्कस करना है, टाइप्स ऑफ मैट्राइसेस। और ये सिंपल वाला रहेगा, जिसने पहला वीडियो देखा होगा वो, वो जानता है कि सिंपल टाइप्स में क्या क्या है, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ मैट्राइसेस, ठीक है। तो जो हम पहला यहाँ पे लेंगे that will be row matrix किसे बोलते हैं एंड कॉलम मैट्रिक्स किसे बोलते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, हमने कोई थीसिस नहीं लिखनी है इस पे, बल्कि चीज़ों को समझना है। तो उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ाता जाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे नोट लिखने का कोई है मतलब है नहीं, ठीक है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं। मैं बोल रहा हूँ रो मैट्रिक्स अगर मुझे डिफाइन करनी है, a matrix A, ठीक है, is called row matrix. If यहाँ से स्टार्ट होता है आपका, किसको बोलते हैं, if it has only one row. समझ गए? आसान सी भाषा में कोई भी मैट्रिक्स जिसका खाली एक रो है उसे हम बोलेंगे रो मैट्रिक्स। कॉलम की यहाँ पे बात आ ही नहीं रही है तो हम कॉलम को देखेंगे नहीं। अगर हमसे कोई पूछे बता दो क्या ये मैट्रिक्स रो मैट्रिक्स है कि नहीं, हमने क्या चेक करना है, खाली ये चेक करना है कि क्या इसमें खाली एक रो है, ठीक है। अगर इसमें एक रो हुआ तो हम बोलेंगे इट्स अ रो मैट्रिक्स। अगर एक से ज्यादा हो गए तो हम आगे देखने की कोशिश ही नहीं करेंगे, वहीं पे बात खत्म, क्योंकि डेफिनेशन हमें उतना ही बोलती है, ठीक है। एग्जाम्पल आप ले लो, हम्म, आपकी मैट्रिक्स ये, इसके रो एक, फिर साइज भी लिखा दे रहा हूं यहाँ पे, कॉलम एक दो तीन, तो ये ठीक है, कॉलम इसके तीन लेकिन रो एक है, तो ये एग्जांपल ऑफ रो मैट्रिक्स। एक और दे रहा हूं, एक्स एंड वाई, इसके रो खाली एक, कॉलम इसके दो, तो ये भी एग्जाम्पल हो गई किसकी, ठीक है। अगर ये ले लूं, ठीक है, ये भी मैट्रिक्स है, इसका रो एक, इसका कॉलम एक, तो क्या ये रो मैट्रिक्स है? हाँ जी है, क्योंकि इसमें खाली एक रो है और डेफिनेशन हमारी क्या बोलती है, खाली जिसमें एक रो हो वो रो मैट्रिक्स बन जाएगी, तो ये रो मैट्रिक्स, ठीक है। तो कॉलम पे आते हैं ऐसे, अब आपको समझ आया होगा, matrix having only one column is called a column matrix. ठीक है, समझ गया। तो एग्जाम्पल ले रहा हूं। अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, जिस मैट्रिक्स में खाली एक कॉलम होगा हम बोलेंगे वो कॉलम मैट्रिक्स है, ठीक है। रो कितने भी हो उसमें, उस पे नहीं जाना हमने। एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, वन टू थ्री, जरा इसके रो काउंट करो, एक दो तीन, इसके कॉलम काउंट करो खाली एक, ठीक है। एक और दे रहा हूं, इसके रो दो, इसके कॉलम खाली एक, एक और दे रहा हूं, इसके रो एक, इसका कॉलम एक। तो ये भी हमने क्या खाली चेक करना है, कॉलम के दे, जब देखना है तो देखना है कि खाली इसमें एक कॉलम है कि एक से ज़्यादा है। अगर एक हुआ तो कॉलम, और रो मैट्रिक्स में क्या देखना है, अगर इसमें खाली एक रो हुआ तो रो मैट्रिक्स, एक से ज़्यादा हुए तब नहीं, ठीक है। तो ये सिंपल है रो एंड कॉलम। यहाँ पे आपने देखा, यहाँ पे क्वेश्चन क्या बन सकता है, does there exist any matrix which is both row and column matrix, yes or no? तो आपका आंसर क्या रहेगा, हाँ जी है। वो कौन सी है, ये वाली मैट्रिक्स। इसका नाम आएगा, इसे क्या बोलते हैं हम, आगे आएगा, ठीक है। इसका एक रो, इसका कॉलम एक। तो एक मैट्रिक्स ऐसी है जो दोनों रो भी है और कॉलम मैट्रिक्स भी, ठीक है। तो ये रहे हमारे दो सिंपल टाइप्स, ठीक है, पहले दो सिंपल टाइप्स। अब हम आगे चलते हैं, थर्ड टाइप देखेंगे हम, ठीक है। थर्ड टाइप जो हमारा रहेगा और फोर्थ टाइप, ठीक है। यहाँ पर हम पढ़ेंगे हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स कौन सी होती है एंड वर्टिकल मैट्रिक्स कौन सी होती है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल कौन सी होती है और वर्टिकल कौन सी। मैं आपको ले रहा हूँ, एक मैट्रिक्स ले रहा हूँ, उस पर समझा रहा हूँ। मैट्रिक्स है, कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, A I J M by N, ठीक है। अब क्या होगा, if M number of rows is greater than N, साथ में बोल रहा हूं if number of rows is less than N, इसका मतलब क्या है, when this m is greater than n that means कि इसमें रो ज्यादा है, ठीक है, तब ये कहलाएगी वर्टिकल, समझ गए? अगर ये चीज हुआ जिसमें रोज कम हो लेकिन कॉलम ज्यादा हो तो ये कहलाएगी हॉरिजॉन्टल। एग्जाम्पल ले लो, मैं ले रहा हूँ matrix A one two three five nine four. इसमें रो कितने हैं? दो। इसमें कॉलम कितने हैं? तीन। तो ये कौन सा बना? ये बना हॉरिजॉन्टल। ठीक है, एक और ले रहा हूँ B, X Y one four three and two. इसके रो कितने? तीन। इसके कॉलम कितने? दो। तो ये कौन सा बना? वर्टिकल। ठीक है, हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स और वर्टिकल मैट्रिक्स। जब नंबर ऑफ रोज ज्यादा हो नंबर ऑफ कॉलम से, तब वो कहलाएगी वर्टिकल मैट्रिक्स। जब नंबर ऑफ रोज हो less than number of columns, तब कहलाएगी हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स। ठीक है, तो ये type third and four, these are simple types. ठीक है, ये ऐसे ही आपको याद रखने, इस पे डिफरेंट डिफरेंट जो क्वेश्चन बनेंगे वो मैं आपको बता भी दूँगा और टेस्ट में पूछूँगा भी। ठीक है, let's come to the fifth type and sixth type. Now fifth type जो हमारा रहेगा वो रहेगा सिंगलटन। ठीक है, और दूसरा रहेगा नल, या इसे जीरो मैट्रिक्स भी बोलते हैं। ठीक है, सिंगलटन तो आपको नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें जो एलिमेंट होने वाला है वो खाली एक होने वाला है। ठीक है, तो मैं लिख रहा हूँ matrix having only one row and one column is called a singleton.
ठीक है, एग्जाम्पल अभी देखिए आपने वो जब हम रो और वो पढ़ रहे थे, ये ए है, बी, इसका रो भी एक, कॉलम भी एक, तो ये क्या बन गई? सिंगलटन मैट्रिक्स। अब नल, नल किसे बोलते हैं? Matrix whose each element or entry is zero. जिस मैट्रिक्स का हर कोई एंट्री जो है जीरो हो, वो क्या कहलाती है? जीरो मैट्रिक्स या नल मैट्रिक्स। तो इसका साइज अगर आप देखोगे, नंबर ऑफ रोज इसमें दो, कॉलम्स इसमें नंबर ऑफ रोज एक, कॉलम्स तीन, नंबर ऑफ रोज तो तीन है, कॉलम एक, इसमें एक, ठीक है। तो this is an definition of null matrix कौन सी होती है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन ये बन सकता है कि can a singleton matrix be a null matrix? तो आंसर आपका क्या रहेगा? यस। क्वेश्चन है कि क्या कोई मैट्रिक्स, क्या कोई सिंगलटन मैट्रिक्स नल मैट्रिक्स हो सकती है? हाँ जी, हो सकती है, अभी हमने देखी, ठीक है। तो आगे चलते हैं हम, छह टाइप हमने कर लिए, सातवें पे आते हैं, सातवें पे हमने रुकना है, ठीक है। आज का जो है ना टॉपिक ये पे समाप्त होगा, ठीक है, सातवें टाइप पे। सातवां टाइप क्या है? सातवां टाइप इंपॉर्टेंट है, स्क्वायर मैट्रिक्स, ठीक है। स्क्वायर मैट्रिक्स किस मैट्रिक्स को बोलते हैं? आपके पास मैट्रिक्स है ए, कंपैक्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, A sub I J M by N is called a square matrix, ठीक है, if m is equal n, इसका मतलब that is number of rows equal कर जाए नंबर ऑफ कॉलम्स के, ठीक है, समझ आसान भाषा में number of rows equal, example ले लो, वन टू थ्री फोर, रो दो कॉलम दो, बी ले लो एक और, one two nine four three two one zero six, इसके रो तीन, इसके कॉलम तीन, एक और ले लो वन, इसका रो एक, इसका कॉलम, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बन सकता है, every singleton matrix is square, एक और बनेगा every square matrix is singleton, ठीक है। ये जो है पहला, आप देखोगे every singleton matrix is square. अभी आपने देखा कि सिंगलटन मैट्रिक्स होती कौन सी, कुछ इस टाइप की हो, एक कुछ भी हो सकता है, इसके रो एक, इसका कॉलम एक, number of rows is equal to the number of columns, तो ये स्क्वायर है। तो ये जो पहला स्टेटमेंट है इट इज ट्रू, ठीक बात। आगे की every square matrix is singleton, नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता, हमारे पास तो एग्जाम्पल है, ये रही एग्जाम्पल, स्क्वायर है, हाँ जी, टू टू, ठीक है, number of rows two, number of columns two, तो स्क्वायर तो हो गई। क्या सिंगलटन है? नहीं, सिंगलटन तो वो है जिसमें खाली एक रो और एक कॉलम हो, इसमें तो दो रो और दो कॉलम है, स्क्वायर है बट सिंगलटन नहीं है, तो ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स।
ऐसे करके इन, इनमें जो है ना डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। आपको ये नहीं करना कि रटना नहीं है, चीजें रटनी नहीं है आपने, ठीक है, कि आप स्क्वायर मैट्रिक्स रट लोगे, square matrix, matrix number of rows is equal to the number of columns, ऐसे करके चलोगे, नहीं। क्वेश्चन जो है ना इस तरीके से आप, आपने खुद भी क्वेश्चन बनाने, ठीक है, वैसे चीजों को समझना, आपने रटना नहीं है बल्कि समझना है। जितना आप रटोगे उतना दिमाग पे प्रेशर आएगा और काम नहीं होगा, ठीक है। जितना आप समझने की कोशिश करोगे, ठीक है, हिस्ट्री में नहीं जाना है, ठीक है। अभी कुछ लोग हिस्ट्री पकड़, भाई साहब ये जो है ना जे के एस एस वाले एग्जाम करेंगे, ठीक है, वो आपसे matrices और डिटरमिनेंट्स पूछ रहे हैं, ठीक है, वो आपसे हिस्ट्री नहीं जान रहे कि किसने क्या दिया है, ऐसे वैसे नहीं। Matrices है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन है, आपको मान लो होल्ड है उन चीज़ों पे कि नहीं है, ठीक है। आगे यही matrices हमने क्या करना है, यूज़ करना है to solve the system of equation जो उन्होंने आगे पूछा है। तो उस उनके लिए हमने क्या करना है कि ये बेस हमारी स्ट्रांग होनी चाहिए, ये नहीं कि हम हिस्ट्री पढ़ने बैठ जाए, ठीक है। यहाँ पे हिस्ट्री का कोई स्कोप नहीं है। अगर कोई वैसे कर रहा है ना कि ये हमारे साथ होता है ना कि हम बोलते हैं कि अब की बार हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, लाइन लाइन पढ़ेंगे, ऐसा अब लाइन लाइन तो पढ़ना है, लेकिन वही चीज़ पढ़नी है जो पूछी जाएगी, ठीक है। हार्ड वर्क नहीं करना, डंकी वर्क नहीं करना है, ठीक है। हमने क्या करना है, स्मार्ट वर्क करना है, ठीक है। दस मार्क्स है, जितनी इसकी वेटेज है उतनी इज्जत होगी इसकी, ठीक है, वो ऐसी बात है। Thank you. आप जो है ना, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो आप अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर सकते हो, ठीक है। और कहीं पे दिक्कत आ रही हो तो आप you can ask, ठीक है। कमेंट बॉक्स सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। telegram की चैनल जो हमारी है वो दैट्स ऑलवेज देयर, ठीक है। You can ask and can say anything. Thank you very much.